जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, टीचिंग बाय एमडी क्लासेज के तरफ से मैं हूं अभिषेक, आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो बीएड डिग्री धारक है वो पूरी तरह से एक से पांच यानी प्राइमरी शिक्षक भर्ती से बाहर हो चुके हैं, क्योंकि जो आखिरी उम्मीद बची हुई थी वो एनसीटीई के तरफ से बची हुई थी, जो national council of teacher education था, जिसने अलाउ किया था, जिस वजह से बीएड धारियों को, बीएड डिग्री धारियों को प्राथमिक में शिक्षक बनने का मौका मिला और वो लोग 18 के बाद शिक्षक भी बने। बहुत सारे जगह पे ज्वाइनिंग है और बहुत सारे लोग ज्वाइन होने वाले थे, तभी 11 अगस्त तक सुप्रीम कोर्ट का ये न्यूज आया और उस न्यूज सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक फैसला सुनाया गया और उस फैसले के बाद, फैसले में बस यही लिखा गया था कि प्राथमिक स्तर पर यानी एक से पांच तक डीएलएड या डीएलएड के संपर्क समकक्ष जो भी डिग्रियां है वही लोग केवल इसके योग्य है, बीएड वाले इसके योग्य नहीं है। अब एनसीटीई इसी पर अमल इसी पर अमल करते हुए क्या कर रहा है कि उसने भी सारी चीजें जो आप जानते होंगे, अंडर सेक्रेटरी जो है रविंद्र सिंह, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के, इन्होंने भी यही सूचना दी है कि हम लोग जो है सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करेंगे। इसका मतलब है कि एनसीटीई जो अगली गाइडलाइन लेकर आ रहा है, उस पूरी तरह से उस गाइडलाइन में बीएड वालों को प्राथमिक शिक्षक स्तर से बाहर कर दिया जा रहा है। तो चलिए, यहां पर तो दिल टूटने वाला दुख का एक कारण भी है कि एक मौका हाथ से जा रहा है, जो मौका आपने ही दिया था और आप ही ने हमसे छीना। सबसे दोस्तों, सबसे बड़ी समस्या वो ये होती है उम्मीद का मर जाना। जब कोई उम्मीद मर जाती है, जब कोई आशाएं टूट जाती है ना, उस समय इंसान को सबसे बड़ा दुख होता है। तो भैया, तो लोग कह रहे हैं, जैसे बीटीसी वाले बहुत सारे जो दोस्त हैं, अभ्यर्थी हैं, वो कह रहे हैं कि बीएड वालों को बहुत ज्यादा मौका है। बिल्कुल मौका ज्यादा है, हम ये नहीं कह रहे कि मौका कम है, लेकिन आप ये उम्मीद दिए क्यों, आप ये आशाएं दी क्यों? और इन आशाओं को देने के बाद, उम्मीदों को देने के बाद उम्मीद टूटता है तो जाहिर सी बात है दर्द तो होगा ही, दुख तो होगा ही। आज कहते हैं ना कि आज तुम्हारी कल हमारी, या कल हमारी कल, आज हमारी कल तुम्हारी, तो होता ही है कि आज नहीं तो कल किसी न किसी के ऊपर ऐसी दुख की चीजें आती हैं। अब बात यहां कर रहे हैं कि जो डिग्री, बीएड डिग्री धारक है, देखिए इसके बारे में आप देख रहे होंगे एनसीटी का ये पेपर जो है जारी हुआ था, इसी के तहत ये सारी बातें बताई गई। वैसे अगर हम बात करें तो हम ये भी कह रहे हैं आपसे कि बीएड वालों को अभी भी मौका है बहुत ज्यादा है, ऐसा नहीं है कि मौका कम है। तो आप निराश ना होइए। जो भी बीएड डिग्री धारक है, आपने अगर बिहार में स्टेट का पेपर दिया है तो जाहिर सी बात है आपके लिए बीपीएससी टीआरई का एग्जाम आपके लिए इंतजार कर रहा है। इसके अलावा अगर आप बीएड डिग्री धारक हैं तो झारखंड में भी टीचर की जो भी वैकेंसी आई हुई है, जिसमें पच्चीस हजार वैकेंसी जो कोर्ट में लटकी हुई है, वो भी आपका इंतजार कर रही है। हरियाणा राज्य में चंडीगढ़ में शिक्षक भर्ती आप देख रहे होंगे। इसके अलावा मध्य प्रदेश में, मैं कल भी आपसे कहा था कि मध्य प्रदेश में गेस्ट टीचर, पहले गेस्ट टीचर अगर आप बन जाते हैं वहां पे एक साल की अवधि के लिए बनाया जाता है, तो आपको वहां के शिक्षक भर्ती में पचास प्रतिशत आपको आपके लिए क्या रहती है, आरक्षण रहता है अगर कोई गेस्ट टीचर एमपी में काम किया है उसके लिए। तो ये सारी चीजें हैं। इसके अलावा आप जानते हैं उत्तर प्रदेश में भी आपके लिए टीजीटी पीजीटी रुका हुआ है, आप 6 से 8 जूनियर वाला लेवल भी एग्जाम के तौर पर आएगा ही। तो ये सारी वैकेंसी आपके लिए है, तो बिल्कुल आप निराश न होइए। अगर कोई एक और उम्मीद हो, एक और आशा के किरण होना, तो बिल्कुल उस पर भरोसा रखिए। हर रात के बाद सुबह का आना निश्चित है, दुख का खत्म होना निश्चित है। कभी बादल सूरज को ढक नहीं पाया, रोक नहीं पाया। सूरज निकलता है, आपकी भी सफलता का सूरज निकलेगा। अपने आप पे भरोसा कीजिएगा, अपने संस्थान पे भरोसा कीजिएगा, दिन बदलेंगे। बिल्कुल नाउमीद मत होइएगा, निराश मत होइएगा। अगर कोई किसी तरह की ऐसी समस्या होगी, कभी आपको घबराहट हो, बेचैनी हो, किसी तरह की परेशानी हो, तो मैं ये तो नहीं कह सकता कि आपकी सारी समस्याओं को दूर कर देंगे, लेकिन ये जरूर कह सकते हैं कि आपकी समस्याओं में आपके साथ होंगे। और एक और बात याद रखिएगा कि अगर आप किसी से भी, दुनिया में किसी से भी उम्मीद लगाए हैं तो उम्मीद टूटेगी तो दुख होगा। तो सबसे बड़ी बात कि बहुत ज्यादा उम्मीद लगा के जीवन जीना, जीने का कोई मतलब नहीं है। यानी उम्मीद मत करिए, मेहनत करिए। जो भी फॉर्म भर रहे हैं उस फॉर्म को एक दो टारगेट बनाइए और उसी टारगेट पर एक दिशा में पूरी एफर्ट, पूरी एनर्जी लगा दीजिए। अगर आपके अंदर एनर्जी है, अगर आपके अंदर हौसला है, तो आप हर बुरे परिस्थिति को बदल सकते हैं। ये मादा बस आपके अंदर है और आप कर सकते हैं। All power is within you, you can do any and everything. आप हर वो चीज कर सकते हैं जो आप सोच सकते हैं। ये क्षमता केवल आप में है। और आपने शिक्षक बनना चाहा है तो आप जानते ही हैं कि शिक्षक बनने की एक स्टोरी है कि वो स्टोरी मैं बता दूं कि आप जानते होंगे कि जब शाहजहां को औरंगजेब ने कैद कर लिया था आगरे का किला में, ताजमहल बनवाने के बाद की बात है, जब औरंगजेब राजा बन जाता है, तो हुआ ये कि औरंगजेब शाहजहां से आकर एक दिन पूछता है कि ये बताओ, पिताजी थे लेकिन जैसे बोलने का जो तरीका था वो वैसा ही था कि ये बताओ करोगे क्या, अभी तो तुम्हारी उम्र बची हुई है, कुछ तो करोगे, तो एक काम करना है तुमको, जितने दुनिया में काम होते हैं उसमें से एक काम चुन लो और एक ही अनाज चुन लो। तो ये लिखित कहानी डॉक्टर रामकुमार वर्मा के द्वारा हमने पढ़ी, उसमें लिखा था कि शाहजहां ने जो अनाज चुना था वो चना चुना था। एक दिन बाद का समय लिया था क्योंकि वो जानता था चना कच्चा हो, भुना हो, उसका सत्तू हो, बेसन हो, सब कुछ खाया जा सकता है। तो उसने चना चुना भोजन में, अनाज उसको एक ही खाने के लिए मिलने वाला था। और उसे कहा जाए, कहा गया कि क्या मैंने करना चाहते हो, तो उसने चुना था कि हम शिक्षक बनना चाहते हैं, हम बच्चों को भेज दो, मैं पढ़ाना चाहता हूं। तो औरंगजेब का स्टेटमेंट था अभी तक उसकी बादशाहत नहीं गई। इसका मतलब था कि एक शिक्षक जो होता है बादशाह होता है अपने क्लास का, वो इंस्ट्रक्शन देना चाहता है, उठो बैठो, ये पढ़ो ये करो। तो ये बादशाहों की नौकरी आपने चुनी है, मेहनत की नौकरी आपने चुनी है, तो बिल्कुल आप कुछ बेहतर और कुछ अलग करेंगे। मेरा भरोसा है आप सभी पे जो मुझे देख रहे हैं, जो मुझे सुन रहे हैं। आपको आज की ये ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
ऐसे ही कुछ अपडेट आपके लिए सबसे पहले सबसे जल्दी लेकर आते रहेंगे। भरोसा बना के रखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। जय हिंद सभी को, thank you so much.